Hello everyone, welcome back to my channel. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। सलाम, नमस्ते, राधे राधे। आज इस tarot कार्ड के थ्रू हम जानने की कोशिश करेंगे इस कैंडल वैक्स में स्पेशली कि आपके पार्टनर की फीलिंग्स क्या है, क्या सोच रहे हैं वो इस वक्त आपके बारे में या दोनों के रिश्ते के बारे में, क्या है उनकी सोच, क्या है उनके विचार, क्या है उनके थॉट्स, जानने की कोशिश करेंगे। तो ये जनरल रीडिंग है, सबके साथ रेजोनेट भी होगा। अगर आप जानना चाहते हैं अपनी पर्सनल लाइफ के बारे में, पर्सनली आप रीडिंग लेकर जानना चाहते हैं डिटेल में, तो मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। मेरा नंबर स्क्रीन के ऊपर है। साथ ही साथ अगर आप नए हैं मेरे चैनल पर तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। ये जनरल रीडिंग है, जो भी रेजोनेट होता है वही लीजिए और जो आपकी सिचुएशन के साथ मैच होता है, जो आपको लगता है कि ये मेरी सिचुएशन है वही लीजिए, बाकी का छोड़ दीजिए, किसी और की एनर्जी हो सकती है। तो पॉजिटिविटी के साथ इस रीडिंग को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम tarot कार्ड्स में देखने की कोशिश करेंगे कि आपके पर्सन की एनर्जी आज क्या है, क्या सोच रहे हैं वो आपके बारे में या इस रिश्ते के बारे में। no contact सिचुएशन अगर है तो उस आ, उस एनर्जी से कनेक्ट करने की कोशिश करेंगे। अगर no contact सिचुएशन में आ, वो आपके पार्टनर क्या सोच रहे हैं। अगर आप हस्बैंड वाइफ हैं, दोनों अलग हैं, तो उसके लिए भी हम देखने की कोशिश करेंगे। चाहे आपके पर्सन मेल है, फीमेल है, सिंगल है, मैरिड है, सबके लिए रीडिंग है। तो प्लीज़ पॉजिटिव रहकर उस इंसान या उस पार्टनर को ज़रूर याद कीजिए जिनके लिए आपके दिल में फीलिंग्स हैं। जानने की कोशिश करेंगे कि वो क्या सोच रहे हैं। एंजल्स और यूनिवर्स मुझे प्लीज़ गाइड करें। एंजल्स एंड यूनिवर्स मुझे प्लीज़ गाइड करें। सबसे पहले जो कार्ड आए हैं थ्री ऑफ पेंटिकल्स। एक तो third party हो सकती है आप दोनों के बीच, जिसकी वजह से पर्सन आपको टाइम नहीं दे रहे हैं, जिसकी वजह से आप दोनों के बीच लड़ाई होती है, या जिसकी वजह से ये पर्सन आपको कम इंपॉर्टेंस देते हैं और third party को। अभी third party हो सकता है कोई भी व्यक्ति या third party हो सकती है इनकी फैमिली, दोनों में से कोई है जो आप दोनों के बीच आने की कोशिश कर रहा है। और सबसे ज़्यादा तकलीफ आपको third party की होती हुई मुझे नज़र आती है इस रिलेशनशिप में। अगर आपके पार्टनर, आपके पर्सन मैरिड है तो उनकी वाइफ या उनके हस्बैंड third party हो सकते हैं। देखिए क्या कोइंसिडेंस है यहाँ पर, three of pentacles of three of swords, strongly third party आप दोनों के बीच दिखाई देता है। एक तो आप डील कर रहे हैं एक मैरिड पर्सन से, आप डील कर रहे हैं ऐसे इंसान से जो ऑलरेडी मैरिड है या ऑलरेडी कमिटेड है या ऑलरेडी उन्होंने उनका किसी के साथ रिश्ता है, फिर भी आपकी तरफ आकर्षित होते हुए मुझे नजर आता है।
या हो सकता है कि ये पर्सन आपके साथ रिश्ते में है लेकिन उसकी शादी होने वाली है, ऐसा भी हो सकता है। या आपकी शादी होने वाली है किसी और के साथ लेकिन आप प्यार करते हैं किसी और से, ऐसी सिचुएशन यहाँ पर मुझे दिखाई देती है। तीन लोगों के बारे में ये रीडिंग मुझे कहने की स्ट्रांगली कहता है। तीन तीन नंबर के दो बार लगातार कार्ड आए हैं, तो third party सिचुएशन जिसके वजह से आपके समझ में नहीं आता है या आपके पार्टनर के समझ में नहीं आता है कि आपके साथ उनका फ्यूचर अच्छा रहेगा या फिर third party के साथ, तो कंफ्यूजन है, लड़ाई है, इसके वजह से कहीं ना कहीं ये पर्सन ऐसा मुझे लगता है यहाँ पर कि आपसे थोड़ा वक्त मांग रहे हैं, मतलब third party को हटाना है या फिर आपको हटाना है। तो कहीं ना कहीं मुझे यही लगता है, स्ट्रांगली यही फील होता है कि आप एक ऑप्शन हो इस रिश्ते में, मतलब आपके होने से ना होने से कुछ फर्क नहीं पड़ता है आपके पार्टनर को, ठीक है, लेकिन आपको बहुत ज़्यादा फर्क पड़ता है। ये मुझे यहाँ पर दिखाई देता है कि आपका प्यार सच्चा है और आपको तकलीफ होती है इस सिचुएशन की वजह से, लेकिन उनके पास ऑप्शन होने के कारण उनको फ़र्क नहीं पड़ता है या उनको उतनी तकलीफ नहीं होती है जितनी कि आपको हो रही है। तो इसके बारे में आपको सोचना बहुत ज़रूरी है क्योंकि फ्यूचर आपका है। अभी अगर आप सिंगल हैं या फिर अगर आप डिवोर्सी हैं, अगर आप ऐसे जैसे कि ऐसी सिचुएशन में हैं जहाँ पर आपका ब्रेकअप हुआ है, तो अगर आप इस मैरिड पर्सन के साथ या एक डिवोर्सी के साथ रिश्ते में हैं और आपको लगता है कि शादी नहीं होगी तो भी चलेगा, लेकिन रिश्ता हो तो सब ठीक है। लेकिन अगर आप स्ट्रॉन्ग कमिटमेंट, सिंगल होकर स्ट्रॉन्ग कमिटमेंट की आ, अगर इच्छा रखते हैं तो यहाँ पर मुझे मुश्किलें दिखाई देती है, कुछ आसान नहीं है। लेकिन एम्परर का कार्ड आकर यही मुझे दिखाई देता है कि आपका डिसीजन बहुत स्ट्रांग है कि आपको कमिटमेंट चाहिए। या फिर ये कार्ड ये भी कहता है कि आपके पार्टनर आगे जाकर आपको स्ट्रॉन्ग कमिटमेंट दे सकते हैं। पॉजिटिव कार्ड है, अपने दिल की बात सुनेंगे और अगर इनका दिल आपकी तरफ ज़्यादा झुक जाता है, आपकी तरफ बहुत ज़्यादा आकर्षित हो जाता है, इनको लगता है कि आपके साथ उनको उनका फ्यूचर बेहतर रहेगा, तो ये पर्सन आपके फेवर में डिसीजन ले सकते हैं। अभी मुझे पता नहीं है कि किस टाइप का रिलेशनशिप और कब से आप दोनों रिलेशनशिप में हैं, ये सब मुझे पता नहीं है, जनरल रीडिंग है। तो यहाँ पर मुझे ऐसा लगता है कि आगे जाकर आप या आपके पार्टनर सही डिसीजन लेंगे। दोनों की खुशियां एक दूसरे से जुड़ी हुई है, तो इतना आसान नहीं होगा इस रिश्ते को तोड़कर नए रिश्ते में जाना आपके पार्टनर के लिए अभी तो ऐसा मुझे तो यहाँ पर लगता है। लेकिन क्या पता, इंसान है, फीलिंग्स चेंज होती जाती है। यहाँ पर अभी उन मुझे ऐसा लगता है कि उनके पास third party है जो अपनी तरफ उनको करने की कोशिश करता है, जिसकी वजह से आजकल ये पार्टनर आपको थोड़ा सा दूर कर रहे हैं, no contact सिचुएशन आपको दे रहे हैं, जिसकी तकलीफ आपको हो रही है लेकिन उनको नहीं हो रही है, और उनको तकलीफ नहीं हो रही है इसलिए आप परेशान होते हैं कि उनको क्यों फर्क नहीं पड़ता है। और दोनों ने मिलकर अगर वादा किया था, यहाँ पर मुझे ये लगता है दोनों ने मिलकर वादा किया था इस रिश्ते को जोड़ते वक्त कि साथ निभाएंगे, लेकिन मुझे ये भी यहाँ पर लगता है कि आपने या आपके पार्टनर ने इसमें से पीछे हट गए इस रिश्ते से, उसकी वजह कुछ भी हो सकती है, लेकिन पीछे हट गए और इंतज़ार बहुत है अभी मुझे लगता है। एक तो झगड़ा हुआ है या मिसअंडरस्टैंडिंग है, फैमिली का प्रॉब्लम है, third party यहाँ पर फैमिली थोड़े से लोगों के लिए फैमिली भी हो सकती है, लेकिन बहुत से 80% लोगों के लिए third party कोई इंसान है। हो सकता है कि कोई मेल है या फीमेल है जो दोनों के बीच आने की कोशिश करता है या पहले से था जिसे जिसकी वजह से आपको तकलीफ होती है। फोर ऑफ वॉन्ड्स कार्ड यही कहने की कोशिश करता है कि आगे आपको सोच समझ कर अगर आप कदम रखते हैं, सोच समझ कर फैसला लेते हैं अपनी ज़िंदगी के बारे में, तो वक्त बदलेगा, वक्त बहुत ही अच्छा रहेगा। लेकिन डिसीजन कैसे लेते हैं आप या इस सिचुएशन को कैसे हैंडल करते हैं आप, वो बहुत ज़्यादा मायने रखता है, क्योंकि आपकी ज़िंदगी का सवाल है। तो आपको सिचुएशन देखकर इसके बारे में आपको सोचना चाहिए, क्योंकि आप अपनी खुशी के बारे में सोचते हुए नजर आते हैं। आप अपनी खुशी ढूंढ रहे हैं इस पर्सन में और ये पर्सन अभी आपको वक्त नहीं दे रहे हैं या फिर आपसे दूर दूर जा रहे हैं, जो कि आपको तकलीफ दे रहा है। तो ऐसे में आपकी खुशियां खत्म होते हुए मुझे नजर आती है, या फिर जो सपना आपने देखा था वो टूटते हुए मुझे नजर आता है। तो ऐसे में आपको संभल कर कदम रखना चाहिए। Bottom of the deck temperance, बहुत ही पॉजिटिव कार्ड, और ये कार्ड यही कहना कहने की कोशिश करता है कि अगर आप सोच समझ कर इस रिश्ते को निभाएंगे तो फ्यूचर बहुत अच्छा है। अगर आप जल्दबाजी में आकर कोई फैसला लेंगे तो गड़बड़ हो सकती है, रिश्ता टूट सकता है। तो बैलेंस में आने की ज़रूरत है, या सोच समझ कर आपको बात करना है, सोच समझ कर कम्युनिकेशन करना है। गुस्से में आकर आ, ऐसा नहीं करना है कि आपको रिश्ता ही तोड़ देना है या इंसान को भरा आ, भला बुरा कहकर अपने आप से दूर करें तो किसी और का फायदा होगा। तो ये सोचिए कि आप आपकी खुशी कहाँ पर है, जहाँ पर आपकी खुशी है उस उस तरफ आपको आगे बढ़ना चाहिए। ऐसे एंजल्स भी यहाँ पर कहते हैं कि उस दिशा में आप बढ़ो जहाँ पर आपको लगता है कि ये मेरी खुशी है या यहाँ पर मैं खुश रह सकता हूँ, रह सकती हूँ। तो बैलेंस इमोशंस लाने की ज़रूरत है। अगर आपको बहुत ज़्यादा गुस्सा आ रहा है अभी इस वक्त, क्योंकि आपके पार्टनर आपको वक्त नहीं दे रहे हैं या फिर आपको चीट कर रहे हैं, third party के तरफ ज़्यादा खुश हैं तो कहीं ना कहीं थोड़ा सा वेट कीजिए, पार्टनर आ जाएंगे। अगर आप फंसे हुए हैं third party में, यानी कि आप मैरिड हैं और किसी सिंगल से प्यार करते हैं, उनके साथ शादी करना चाहते हैं, ये शादी तोड़कर, तो उसके लिए भी आपको सोच समझकर डिसीजन लेना चाहिए। तो लकी नंबर्स जो आज यहाँ पर आए हैं tarot कार्ड्स में, वो है लकी नंबर नौ, लकी नंबर चार, चार यहाँ पर दो बार आया है और दोनों पॉजिटिव कार्ड्स हैं। लकी नंबर चौदह जो कि बहुत पॉजिटिव है। ऐसे देखा जाए तो सात नंबर भी लकी नंबर है, लेकिन उसमें बहुत देरी से इफेक्ट आपको दिखाई देता है क्योंकि पेंटिकल्स की एनर्जी है। तो यहाँ पर राशि जो आई है वो है एरीज राशि, टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉन, मकर राशि, वृषभ राशि, कन्या राशि, ये बहुत स्ट्रांगली आई है टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉन। उसके बाद जेमिनाई, लिब्रा, एक्वेरियस, मिथुन राशि, तुला राशि, कुंभ राशि आई है, वो भी बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है यहाँ पर। एरीज, लियो, सैजिटेरियस, मेष राशि, सिंह राशि और धनु राशि आई है, साथ ही साथ एरीज राशि भी आई हुई है। तो देखते हैं कैंडल वैक्स में क्या निकल कर आता है, आपके पर्सन की सच्ची भावनाएं, सच्ची फीलिंग्स क्या है। तो कैंडल के फ्लेम के ऊपर आपको फोकस करके अपने पार्टनर का नाम लेना है तीन से सात बार। एंजल्स एंड यूनिवर्स मुझे प्लीज़ गाइड करें, एंजल्स एंड यूनिवर्स मुझे प्लीज़ गाइड करें, आर्कएंजल माइकल मुझे प्लीज़ हेल्प करें। प्लीज़ उस व्यक्ति का नाम ज़रूर लीजिए, चेहरा ज़रूर याद कीजिए जिनके बारे में आपको जानना है या जिनसे आपको no contact मिला है या जिसको आप भूल नहीं पा रहे हैं लेकिन अभी एक दूसरे से बात नहीं हो रही है, ब्लॉक सिचुएशन हो सकती है। तो सिचुएशन बहुत स्लो है, एक दूसरे के बारे में सोच रहे हैं लेकिन कुछ एक्शन नहीं लेते हुए मुझे नजर आता है ये यहाँ पर। तो ये सिचुएशन ऐसा है ना जहाँ पर कि आप बात करना चाहते हैं लेकिन सोचते हैं कि वो फ़ोन करे या वो मैसेज करे और वो भी आपका इंतज़ार करते हुए नज़र आता है। इस फुल मून पर अभी आने वाला जो full moon, next full moon है, वहाँ पर सबसे बहुत से लोगों का रीयूनियन होते हुए मुझे नज़र आता है क्योंकि मून का सिंबल बहुत बार बना हुआ है। तो यहाँ पर मुझे यही लगता है कि फुल मून तक, अगले फुल मून यानी कि अगली पूर्णिमा के दिन या आसपास आप लोगों का रीयूनियन हो सकता है, फिर से बातचीत शुरू हो सकती है। दोनों के बीच बहुत ही अच्छा वक्त रहेगा, ये रिश्ता आगे बढ़ेगा। आप इस पर्सन को सपोर्ट करने की ज़रूरत है।
इस पार्टनर को आपकी सपोर्ट की ज़रूरत है ताकि वो कुछ फैसला ले ले। अगर आप पीछे हट रहे हैं तो ऐसे में पार्टनर को ऐसा लग रहा है यहाँ पर कि आपको कुछ पड़ी नहीं है तो वो क्यों एक्शन लेंगे, आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, ऐसा उनको लगता है। अभी पता नहीं क्यों लगता है, लेकिन उनको ऐसा लगता है आपके पार्टनर को कि आपको इस no contact से कुछ भी फ़र्क नहीं पड़ता है। उनको लगता है कि आप बहुत खुश हैं, आप बहुत मज़े में हैं, आप बहुत अपनी लाइफ एंजॉय कर रहे हैं, उनके जाने का ही इंतज़ार कर रहे थे। ऐसी ख्याल यहाँ पर मुझे दिखाई देते हैं कि वो परेशान है और आप खुश हैं, उनकी सोच ऐसी है। वो आप आपको उन्होंने कहीं पर खुश देखा है, किसी पार्टी में देखा है, सोशल मीडिया के ऊपर वो आपको स्पाई करते हैं, आपके पिक्चर्स देखते हैं और स्टेटस देखते हैं जहाँ पर आप स्माइल से फ़ोटो डालते होंगे, किसी दोस्तों के साथ फ़ोटो डालते होंगे, कहीं पर आपके घर में कुछ फंक्शन है तो उसका फ़ोटो डालते होंगे। तो ये पार्टनर जो है वो देखकर परेशान है, इसलिए इनके ख्याल नेगेटिव होते जा रहे हैं ना। उनको ऐसा लगता है कि आपको कुछ फ़र्क नहीं पड़ता है उनके होने से ना होने से, आप बहुत खुश हैं अपनी ज़िंदगी में। तो ऐसे में आपको क्लैरिटी देना बहुत ज़रूरी है आपके पार्टनर को कि हाँ, मुझे फ़र्क पड़ता है इस no contact सिचुएशन से। जितना तुमको फ़र्क पड़ता है, जितनी तुमको तकलीफ़ होती है, उतनी मुझे भी तकलीफ़ होती है। तो कहीं पर दोनों को एक दूसरे को समझाना, एक दूसरे से बात करना, एक दूसरे को क्लैरिटी देना, यही रिश्ते को बचा सकता है। वरना क्या होगा, रिश्ता रिश्ते में दूरियां दूरियां आएंगी और रिश्ता ख़त्म हो जाएगा। और फिर आप पीछे मुड़कर यही देखते रहेंगे ना कि काश मैंने सही वक्त पर सही डिसीजन लिया होता या सही वक्त पर अपने दिल की बात सुनी होती तो आज ये दिन नहीं देखना पड़ता। तो इसके लिए क्या है ना कि वक्त बहुत मायने रखता है। वक्त आपके लिए रुकेगा नहीं, वक्त चला जाएगा और आप बाद में पछताएंगे। इससे अच्छा ये है कि सही वक्त पर सही डिसीजन आपको भी लेना चाहिए अगर आपकी गलती है तो, नहीं तो आपके पार्टनर को सही डिसीजन इस वक्त लेना चाहिए क्योंकि वक्त नहीं रुकेगा। जैसे मैं बार बार कहता हूँ कि time will never wait for you, आपके लिए नहीं रुकेगा टाइम। तो टाइम की कीमत होनी चाहिए, वक्त की कीमत आपको होनी चाहिए, तभी सही वक्त पर सही फैसला करेंगे तो चीज़ें सही हो जाएंगी। यहाँ मुझे तड़प भी दिखाई देते हैं, एक दूसरे के मिलने के लिए तड़प है, एक दूसरे का आवाज़ सुनने के लिए तड़प है, एक दूसरे से बात करने के लिए तड़पते हुए नजर आते हैं, लेकिन कोशिश नहीं कर रहे, सिर्फ एक दूसरे को मिस कर रहे हैं, एक दूसरे को याद कर रहे हैं। आपके पार्टनर की सिचुएशन अभी यहाँ पर ये है, current feelings उनकी यही है और करंट एनर्जी में मुझे ये दिखाई देता है कि बहुत ज़्यादा अकेले हैं, अकेले रहना चाहते हैं, इनको घर जाने का दिल नहीं कर, कह, करता है। अगर ये जॉब करते हैं तो जाते तो हैं ऑफिस में या कंपनी में या जहाँ पर भी ये प्राइवेट जॉब करते हैं, गवर्नमेंट जॉब जाते हैं, लेकिन जब ये घर पर आने का टाइम होता है तो इनको घर जाने का मन नहीं करता है, सैड सैड रहते हैं, मतलब घर में वो खुशी नहीं है। तो घर में जब ये पहले जाते थे ना तो आपके साथ बात करके इनका दिन बहुत ही खुशी से गुजर गुजर जाता था। लेकिन अभी आपसे बात नहीं हो रही तो इस चीज़ का टेंशन होता है। इसका मतलब ये है कि वो सच में आपसे प्यार करते हैं। यहाँ पर मुझे यही लगता है कि डिवाइन की ब्लेसिंग्स आपके ऊपर है और ये पास्ट लाइफ कनेक्शन स्ट्रांगली मुझे फील होता है कि पास्ट लाइफ में, पिछले जन्म में आपका रिश्ता रहा है, इसलिए इस जन्म में आप मिले हो। और ये लड़ाइयाँ जो होती है ना वो थोड़े टाइम के लिए है। ऐसा नहीं है कि लड़ाई होकर रिश्ता ख़त्म हो जाएगा, ऐसा नहीं है, बिल्कुल नहीं सोचना आपको कि लड़ाई होकर रिश्ता ख़त्म हो जाएगा या फिर ये पार्टनर आपको भूले हैं, ऐसा नहीं सोचना है। यहाँ पर मुझे ये लगता है ना कि आप बहुत नेगेटिव सोच रहे हो, जैसे कि आपके पार्टनर भी नेगेटिव सोच रहे हैं, आपकी भी सोच नेगेटिव होती जा रही है। तो इसके बदले में आप पॉजिटिव सोचिए कि वक्त बदलेगा, ये पार्टनर आपके प्यार को समझेंगे, ऐसा कुछ सोचेंगे तब चीज़ें ठीक होते हुए मुझे नजर आती है। लेकिन क्या होगा अगर आप बहुत ज़्यादा नेगेटिव एनर्जी में रहेंगे, गुस्से में रहेंगे, हो सकता है ये पार्टनर की गलती है ये no contact सिचुएशन में, लेकिन अगर आप गुस्से में रहेंगे या उनको जैसे कि हम बोलते हैं ना गाली देना या फिर बुरी बातें उनके बारे में सोचना, तो ये सोच जो है आपको बदलनी पड़ेगी अगर सच में इस पार्टनर का साथ चाहते हैं। अगर आप ये सोचते हैं कि ये पार्टनर मुझे चीट कर रहे हैं, पार्टनर मुझे धोखा दे रहे हैं, पार्टनर फैमिली की बातों में आ रहा है, मेरे लिए तो वक्त ही नहीं है, या मैं उनके लिए मायने नहीं रखता या नहीं रखती, सब कुछ उनके लिए फैमिली है, फैमिली से बढ़कर कुछ भी नहीं, ये सब आपकी फीलिंग्स यहाँ पर मुझे चैनल हो रही है। तो जो राशि आज मुझे यहाँ पर फील होती है उसमें है कैंसर यानी कर्क राशि, वर्गो यानी कन्या राशि, जेमिनाई मिथुन राशि, सैजिटेरियस धनु राशि, स्कॉर्पियो वृश्चिक राशि, उसके बाद लीवो सिंह राशि, लीब्रा है यहाँ पर तुला राशि, कुंभ है एक्वेरियस। ये कुछ राशियां यहाँ पर मुझे महसूस हो रही है, रेजोनेट हो रही है, फील हो रही है। नेक्स्ट जो मुझे लेटर्स दिखाई देते हैं ना, उसमें सी लेटर बहुत स्ट्रांगली कब से आ रहा है। सी लेटर, यहाँ पर वी लेटर भी है, you letter भी है, एफ लेटर भी है, जी लेटर है, पी लेटर दिखाई देता है, डब्ल्यू लेटर दिखाई देता है और यहाँ पर मुझे जेड लेटर दिखाई देता है, उसके बाद एस लेटर दिखाई देता है, ओ लेटर दिखाई देता है। ये कुछ लेटर्स हैं जो आपके नाम का पहला अक्षर हो सकता है या फिर आपके पार्टनर के नाम का पहला लेटर हो सकता है।
जो यहाँ पर मुझे एक क्वेश्चन मार्क दिखाई देता है, मतलब आगे क्या, ऐसा जो आप सोच रहे हैं ना कि अगर ये पार्टनर ऐसा करते रहेंगे तो आगे इस रिश्ते का क्या होगा, ये सोचकर आपको बहुत बुरी तरीके से यहाँ पर आप देख सकते हैं डिप्रेशन, टेंशन हो रहा है। मतलब आप खोना नहीं चाहते इस पार्टनर को, ना ही आपके पार्टनर खोना चाहते। यहाँ पर एक क्वेश्चन मार्क आया है तो आपकी भी समझ में नहीं आता ना कि कौन ऐसा है जो हम दोनों को मिलवा सकता है, या कौन ऐसा कुछ चमत्कार करेगा जो जिसके वजह से हम मिलेंगे एक दूसरे से। क्योंकि बात तो करनी है और बात करने के मूड में मुझे लगता है कि दोनों ने ही है, दोनों ने एक दूसरे को ब्लॉक किया है शायद, ऐसा भी सिचुएशन मुझे दिखाई देता है। यहाँ पर लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप भी मुझे दिखाई देता है, एरोप्लेन का सिंबल बना हुआ है, तो लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप है, दूसरे कंट्री में दोनों रहते हैं, अलग-अलग कंट्री से रिलेशनशिप में है, ऐसा मुझे फील होता है यहाँ पर। तो अगर लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप है तो पर्सन ट्रैवल करके आ सकते हैं, ऐसा मुझे यहाँ पर लगता है। नेक्स्ट यहाँ पर दिल बना हुआ है, दिल का सिंबल है, हार्ट का शेप का सिंबल बना हुआ है, जो ये कहता है कि ये पर्सन का दिल आपके लिए धड़कता है। और ये दिल ये भी कहता है कि third party सिचुएशन, जैसे कि यहाँ पर दिल टूटा हुआ दिल, वैसे ही कुछ दिखाई देता है मुझे, टूटा हुआ दिल है। तो क्या हो सकता है आप दोनों के बीच में जो भी सिचुएशन हुई है उसे आप ही ठीक कर सकते हो, बाकी लोग आपको सिर्फ गाइडेंस दे सकते हैं, लेकिन उसे कैसे आगे लेकर जाना है, पहले सबसे पहले आपको ये सोचना है कि इस रिश्ते में आप खुश हैं, अगर खुश हैं आगे लेकर जाना चाहते हैं तो उसके लिए आपके आपको क्या करना चाहिए, उसके बारे में आपको सोचना चाहिए। यहाँ पर मुझे मधुरा नाम स्ट्रांगली सुनाई देता है, या फिर यहाँ पर मयूर नाम मुझे चैनल हो रहा है, अ, नमिता नाम मुझे यहाँ पर चैनल हो रहा है, साहिल नाम मुझे यहाँ पर चैनल हो रहा है, ज़हीर नाम मुझे चैनल हो रहा है, सलीम नाम मुझे चैनल हो रहा है। ये कुछ नाम मुझे आज चैनल हो रहे हैं। तो ये जो आपके पार्टनर है ना, हंड्रेड परसेंट या अक्टूबर बॉर्न हो सकते हैं, दिसंबर बॉर्न हो सकते हैं, या फिर फेब्रुवरी मार्च बॉर्न हो सकते हैं। इनकी बर्थ डेट मुझे यहाँ पर स्ट्रांगली ऐसा लगता है तेरह हो सकती है, तेरह बर्थ डेट हो सकती है, सत्रह बर्थ डेट हो सकती है, थर्टी वन इनकी बर्थ डेट हो सकती है, ट्वेंटी नाइन इनकी बर्थ डेट हो सकती है, नाइनटीन हो सकती है बर्थ डेट, या फिर हो सकता है चौदह बर्थ डेट है, पाँच है इनकी बर्थ डेट, दो तारीख हो सकती है बर्थ डेट, या फिर बीस तारीख इनकी बर्थ डेट हो सकती है किसी भी महीने की, या आपकी हो सकती है।
यहाँ पर मुझे बिखरा हुआ रिश्ता दिखाई देता है, जैसे कि ना समेटना बहुत मुश्किल है, बहुत टाइम से no contact भी है, ऐसा मुझे यहाँ पर लगता है। किसी का तीन महीने से no contact है, किसी का आठ महीने से मुझे दिखाई देता है नंबर आठ महीने से no contact है, किसी का सत्रह महीने से no contact सिचुएशन भी दिखाई देता है। तो बहुत टाइम से no contact सिचुएशन है और यहाँ पर मुझे ईगो एटीट्यूड बीच में आते हुए नजर आता है। उनको लगता है ना कि आप बहुत ज़्यादा गुस्से वाले हो, अपनी बात जब आप करते हो तो वही सुनना चाहिए उनको, उनकी बात नहीं सुनते और उनको लगता है, आपको लगता है कि वो बहुत डोमिनेटिंग है। ये कुछ मुसीबत मुझे यहाँ पर दिखाई देती है कि एक दूसरे के बारे में गलत सोच रहे हो या एक दूसरे को दोषी ठहरा रहे हो। इससे अच्छा है ना कि अपने आप को थोड़ा सा चेंज करने की कोशिश कीजिए, पूरा चेंज करने के लिए। लेकिन हर चीज़, हर इंसान में कुछ खामियां भी होती हैं और कुछ अच्छा अच्छी चीज़ें भी होती हैं। तो जो आपके नेगेटिव पॉइंट्स हैं उसके ऊपर काम करने की कोशिश कीजिए। अगर आप तीखी बोलते हैं, तीखी ज़बान है या सोच गुस्सा आता है आपको और गुस्से में कुछ भी बोल देते हैं, तो उसके ऊपर आपको काम करने की ज़रूरत है। नहीं तो क्या होगा, आ, लोग जिनसे आप प्यार करते हैं वो धीरे-धीरे आपसे दूर होने लगेंगे और आप अकेले पड़ जाएंगे। इससे अच्छा ये है कि कुछ चीज़ों में आपको बदलाव लाना चाहिए। सबसे अच्छा जो आप ये कर सकते हैं रेमेडी, वो है ब्रेसलेट, जो आपको काम रखे या शांत रखे। तो यहाँ पर मुझे आपके पर्सन अटके हुए नज़र आते हैं, अटके हुए सिचुएशन में, जहाँ पर ये पर्सन जैसे कि जकड़ लिया है इनको, किसी ने हाथ पांव बांध के एक जगह पर रखा हुआ है, ऐसा ये फील करते हैं। मतलब बहुत कुछ करना है, बहुत कुछ एक्शन लेना है, लेकिन नहीं ले सकते, किसी चीज़ में फंसे हुए हैं या किसी सिचुएशन में फंसे हुए हैं और ये आपको नहीं बता सकते या नहीं बताना चाहते। ये थोड़ी चीज़ें जो है ना वो बहुत ज़्यादा हिडन मुझे दिखाई देती है, छुपाई है इस पर्सन ने कुछ बातें आपसे। हो सकता है कि ये ऑलरेडी किसी से डील कर रहे थे, हो सकता है कि ऑलरेडी मैरिड थे लेकिन आपको नहीं बताया, आपके साथ अट्रैक्शन। यहाँ पर कब से मुझे कछुआ का सिंबल दिखाई देता है, एक टर्टल का सिंबल। तो आपके पार्टनर ने या आपने अंगूठी पहनी है ऐसा मुझे लगता है, कछुए की अंगूठी पहनी हुई है दोनों में से किसी ने, ऐसा मुझे फील होता है। या फिर आपके घर में किसी ने पहनी हुई है कछुआ की अंगूठी, या कछुए पाल के रखे हैं घर में, ऐसा मुझे लगता है।
तो यहाँ पर मुझे कछुए जैसे ही चाल दिखाई देते हैं आपके पार्टनर की, जहाँ पर वो धीरे धीरे करके आपकी तरफ बढ़ रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं, लेकिन रुक रहे हैं, फिर धीरे धीरे चल रहे हैं, फिर रुक रहे हैं, फिर धीरे धीरे चल रहे हैं। तो ऐसे में अगर आप उनको सपोर्ट करेंगे या आपकी तरफ से उनको रेड फ्लैग दिखाई देगा या ग्रीन सिग्नल दिखाई देगा तो वो आगे बढ़ेंगे कि हाँ मुझे भी तुम्हारा इंतज़ार है। ऐसा उनको अगर पता चलेगा तो वो आएंगे। अभी ये पर्सन के ऊपर किसी की नज़र भी मुझे लगती है, मतलब नज़र है, कोई इनके ऊपर नज़र रखे हुए हैं। अगर आप एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में हैं तो इनके ऊपर नज़र है, कोई इन, इनका आना जाना, कहाँ पर जाते हैं, किससे मिलते हैं, ऐसी नज़र कोई रखे हुए हैं या सब कुछ जानने की कोशिश कर रहा है। इनका मोबाइल चेक करना या फिर इनका पीछा करके देखना, ऐसा कुछ है। तो ये पर्सन को कोई स्पाई कर रहा है आपके पार्टनर को देखने के लिए। अगर आपका सीक्रेट रिलेशनशिप है तो हंड्रेड परसेंट है, अगर आप एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में है तो भी इनके ऊपर कोई नज़र रखे हुए हैं। यहाँ पर मुझे क्यों पता नहीं ऐसा स्ट्रांगली लगता है कि आपके पार्टनर ऑलरेडी मैरिड है। जिसके भी पार्टनर ऑलरेडी मैरिड है या फिर आप सिंगल वो मैरिड है या दोनों भी मैरिड है तो मुझे प्लीज़ बताएं, क्योंकि यहाँ पर मुझे मैरिज की एनर्जी स्ट्रांगली आ रही है। साथ ही साथ ये भी लगता है ना कि दिसंबर में बहुत से लोगों का रिश्ता पक्का होने वाला है। टू थाउजेंड ट्वेंटी फोर के एंड में बहुत से लोगों का रिश्ता पक्का होगा, एटलीस्ट एंगेजमेंट तो होगी। यहाँ पर बटरफ्लाई भी बना हुआ है, तो ये पर्सन फ्रीडम चाहते हैं, थोड़ा सा वक्त आपसे दूर रहना चाहते हैं, सोचना चाहते हैं फ्यूचर के बारे में, दोनों के बारे में, ऐसा मुझे यहाँ पर लगता है। और बटरफ्लाई यानी कि न्यू बिगनिंग को भी दर्शाता है, तो नई शुरुआत करना चाहते हैं आपके साथ। जो भी हुआ, झगड़ा हुआ है या फिर एक बुरा वक्त रहा है आप दोनों के बीच, उसे भूलकर एक नई शुरुआत करना चाहते हैं। और ये पर्सन को ऐसा लगता है ना कि आप मान लेंगे, आपको अगर वो मनाएंगे तो आप मना नहीं करेंगे, क्योंकि आपने वो एक्सप्रेस किया है अपनी फीलिंग्स कि मैं तुम्हारे बिना नहीं रह सकती या तुम्हारे बिना नहीं रह सकता, तो वो उनको पता है कि प्रॉमिस किया था। तो अगर अभी उनसे कुछ गलती हुई है तो उनको माफ़ करेंगे और फिर से दोनों एक हो जाएंगे, ऐसा उनका दिल उनको कहने की कोशिश करता है। अभी वो आपके ऊपर डिपेंड है कि सच में उनको आप माफ़ करेंगे या दूसरा मौका देंगे, या फिर अगर आपकी गलती हुई है तो वो आपको एक मौका ज़रूर देंगे, ये आएंगे ज़रूर आपके पास।
no contact सिचुएशन जितने भी लोगों का है उनके लिए गुड न्यूज़ है कि ये पार्टनर ज़रूर आएंगे। यहाँ पर मुझे ट्वेंटी वन नंबर दिखाई देता है और साथ ही साथ एटीन नंबर भी मुझे दिखाई देता है। एटीन और ट्वेंटी वन, अठारह और इक्कीस दिन हो सकते हैं जहाँ पर आपके इसके बीच अठारह और इक्कीस दिन के बीच आपके पार्टनर आपसे मिले, बात करें, मैसेज करें, कम से कम आपको हाय हेलो तो कहें। फिर से दोस्ती करना चाहते हैं, ऐसी एनर्जी आ रही है, फिर से उनको दोस्ती करनी है आपके साथ। आपके साथ उनको खुशी महसूस होती है, वो अभी मान लिया है आपके पार्टनर ने कि हाँ मुझे खुशी आपके साथ ही महसूस हो रही है। उनका यही कहना है, आपको यही मैसेज है, आज उनकी एनर्जी यही है कि मुझे तुम्हारे साथ खुशी महसूस जो होती है वो कहीं पर भी नहीं होती है। चाहे इनके दोस्त बड़ी पार्टी भी रखे ना तो भी इनको खुशी महसूस नहीं होती है। तो ये आपके साथ ही हैप्पी है। यहाँ पर देखा ना, एम्परर की एनर्जी भी यहाँ पर यही कहने की कोशिश करते हैं कि पर्सन दिल के राजा है। धीरे धीरे अगर इनकी एनर्जी ऐसी थी, फ्लक्चुएट हो रहे थे, किसी की बातों में आ रहे थे, तो अभी अपने दिल के राजा है, अपने दिल की बात सुनेंगे, अपने दिल की बात रखेंगे। third party अगर है तो third party से अलग होकर ये आगे बढ़ते हुए नजर आते हैं आपकी तरफ। डिसीजन हो गया है, इनकी नज़र आपके ऊपर है, इनको आना है आपकी तरफ। हो सकता है आपने मैनिफेस्ट किया है स्ट्रांगली इस पर्सन को, तो ये पर्सन अपनी खुशी के बारे में सोच रहे हैं, ना कि फैमिली के बारे में या ना कि third party के बारे में। अपने बारे में सोचना चाहते हैं कि खुद कैसे खुश रहें, और ये बहुत ही अच्छा वक्त आप दोनों के बीच शुरू होगा। बहुत टाइम से जो आप दोनों में डिस्टेंस है, बहुत टाइम से no contact सिचुएशन है, बहुत टाइम से जो तड़प है मिलने के लिए, बात करने के लिए, आवाज़ सुनने के लिए, वो कहीं ना कहीं ख़त्म होते हुए मुझे नज़र आती है। अब ये पर्सन ना, इनकी माइंड में, इनकी आ, दिल में, इनके दिमाग में एक स्पार्क है, अचानक याद आना आपकी, बहुत अचानक से याद आने लगी है, बहुत अचानक आपको मिस करने लगे हैं, मिसिंग एनर्जी स्ट्रांग हो, हो रही है इनकी। ये ज़रूर आपको कॉल मैसेज करेंगे और रोएंगे और रोएंगे, ऐसा तो होगा ही होगा कि पर्सन गिड़गिड़ाएंगे, रोएंगे, माफ़ी मांगेंगे। अगर इनसे गलती हुई है, अगर आप इनको थोड़ा सा एटीट्यूड दिखाएंगे कि नहीं तुमसे गलती हो गई, अभी मुझे मुझसे बात मत करो, तो रोने लगेंगे, लेकिन आपको अपना बनाना चाहते हैं। ये पर्सन खुशियाँ ढूंढ रहे हैं आपके अंदर, आपके साथ हैप्पी रहते हैं और इनको पता है कि आप ही इनको हैप्पी रख सकते हो या आप ही हो जो इनका ख्याल रख सकते हो या इनके बारे में ज़्यादा जानते हो।
ग्रीन कलर का कार्ड है यहाँ पर, यही मुझे दिखाता है कि पॉजिटिव है, ग्रोथ है। यहाँ पर भी एक पेड़ का सिंबल बना हुआ था, तो ग्रोथ है। इस रिश्ते में आगे जाएगा रिश्ता, टूटेगा नहीं। अगर आपने सोचा है या बुरे सपने आपको आ रहे हैं कि ये रिश्ता ही टूट गया, आपके पार्टनर आपको हमेशा हमेशा के लिए छोड़कर चले गए, तो ये एक ऑपोजिट होने वाला है, बिल्कुल ऑपोजिट कि ये पार्टनर आपकी तरफ आएंगे और एफर्ट्स डालेंगे, इस रिश्ते को बढ़ाना चाहते हैं, ग्रो करना चाहते हैं, तो एफर्ट्स डालेंगे उसमें। अगर आप किसी सिचुएशन में फंसे हुए हैं, अटके हुए हैं, तो उनको तकलीफ हो रही है, उनको पता चल रहा है कि आपको उनकी ज़रूरत है, ऐसा वो फील कर पा रहे हैं। यहाँ पर एक छोटा बच्चा भी मुझे दिखाई देता है। हो सकता है कि आपका एक बच्चा है और आप डिवोर्सी हो, तो उनको फिक्र हो रही है आपकी, बहुत ज़्यादा सोचते हैं आपके बारे में कि आपका हाल क्या होगा, उनके वजह से या उनके गुस्से में आकर उन्होंने no contact आपको दिया या बिल्कुल ही मुंह मोड़ लिया, अलग हो गए आपसे, दूर गए, तो उनको वो एहसास हो रहा है कि ऐसा नहीं करना था, कि ज़रूरत के टाइम वो नहीं रहे आपके साथ या नहीं खड़े रहे, सपोर्ट नहीं किया आपको, और आप अकेले तड़पते रहे, ये चिल्लाते रहे, आवाज़ देते रहे कि आ जाओ करके, और उन्होंने नहीं सुना, बिल्कुल पीछे मुड़कर नहीं देखा। ऐसी मुझे सिचुएशन लगती है जो कि आपको सोचने पर मजबूर करते हैं कि जो जो इंसान ज़रूरत के टाइम आपके साथ नहीं रह सकता तो आगे क्या करेगा। लेकिन इस पर्सन को अपनी गलती पता चली है, उनको लगता है कि जब आपको ज़रूरत थी उस वक्त ये पार्टनर को रुकना था या फिर ये पार्टनर को आपके साथ कम्युनिकेशन एटलीस्ट करना था या बीच-बीच में पूछताछ करनी थी। यहाँ पर मुझे लगता है कि अचानक पर्सन आपसे दूर चले गए, बहुत दूर, अलग स्टेट में, अलग सिटी में चले गए और no contact रहा। आपने कोशिश की इनको कांटेक्ट करने की और ये पर्सन ने ना, ना ही रिप्लाई किया, ना ही आपको कॉल करने की कोशिश की, कॉल बैक करने की कोशिश की। तो ये अब रियलाइज़ कर रहे हैं, जैसे कि आपने भी छोड़ दिया इनसे बार बार इनके पीछे पड़ना आपको भी अच्छा नहीं लगता है। आपको लगता है कि क्या रोज़ मैसेज करना, रोज़ पीछे पड़ना, आ जाओ करके या फिर मुझसे बात करो। इससे अच्छा अभी आपने जब बिल्कुल ही उनसे बात करना बंद कर दी तो उनको तकलीफ हो रही है। उनको लगता है कि रोज़ मैसेज करने वाला या करने वाली अभी मुझे मैसेज नहीं कर रही, तो वो दिल टूटा हुआ मुझे नज़र आता है। तो आने वाले दिनों में ना आ, ऐसा मुझे लगता है चार हफ्ते के अंदर बहुत ही अच्छा वक्त रहेगा। ये पार्टनर लौट कर आकर आ, अपनी सिचुएशन के बारे में बता सकते हैं या फिर वो क्या सच में सोचते हैं आपको लेकर, कितने सीरियस हैं आपको लेकर, इसके बारे में बता सकते हैं। एक अच्छा वक्त शुरू होगा क्योंकि यहाँ पर फोर ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी है, एरीज, लियो, साजिटेरियस। तो एक डिसीजन स्ट्रांग हो चुका है इस पर्सन का, भले इसमें उनकी फैमिली साथ दे, उनके दोस्त साथ दे या कोई भी साथ दे ना दे, आप उनके साथ हो ना तो बस वो खुश है।
ऐसी फीलिंग्स है। इसलिए आपके लिए वो टेम्परेंस की एनर्जी भी आई थी कि आपको थोड़ा सा वेट करना है, थोड़ा सा पेशेंस रखना है और अपने इमोशंस को बैलेंस रखना है। गुस्से में आकर कुछ डिसीजन नहीं लेना है कि ये रिश्ते रिश्ता ही ख़त्म हो गया, अभी पार्टनर वापस आएगा तो उसे माफ़ नहीं करूँगी या माफ़ नहीं करूँगा, मुझे नहीं चाहिए, ऐसा अगर सोचा है तो क्या आपको यही सोचना है ना कि कभी ना कभी आपसे भी गलती हुई होगी। अभी आपके पार्टनर पार्टनर ने गलती की है, अभी गलती की है तो उसकी सज़ा तो उनको मिलेगी, लेकिन आप सज़ा अपने आप को मत दे दो क्योंकि आपकी खुशियाँ जुड़ी है इस पर्सन के साथ। तो अपने आप को आपको सज़ा नहीं देनी चाहिए। अगर आपका दिल यही कहता है कि इस पर्सन के साथ आपकी खुशी है, आप खुश रह सकते हो, बहुत अच्छा फ्यूचर रह सकता है। अभी आपको लगता है, जैसे कि आपके पार्टनर को भी लगता है अभी कि आपके साथ रिश्ता तोड़कर उन्होंने बहुत बड़ी गलती की है, कहीं ना कहीं ये पर्सन को एहसास तो हो रहा है, ठीक है। तो ये पर्सन ज़रूर आएंगे, आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, पर्सन आएंगे। इतनी आसानी से तोड़ने वाला रिश्ता है ही नहीं जो ये आप दोनों का जो है स्ट्रॉन्ग कनेक्शन, जैसे मैंने कहा कि पास्ट लाइफ कनेक्शन मुझे दिखाई देता है। तो अगर आप पास्ट लाइफ में एक कपल थे, हस्बैंड वाइफ थे या बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड पास्ट लाइफ में भी थे, तो इस जन्म में आपको डेस्टिनी ने मिलवाया है, तो इसके पीछे कोई ना कोई वजह है, भगवान की वजह है। और ये रिश्ता इतनी आसानी से ना आप तोड़ पाएंगे, या अगर आपने तोड़ा भी तो आप सुख चैन से नहीं जी पाएंगे। आपकी फीलिंग्स अटैच्ड है इस पर्सन के साथ। वैसे ही इस पार्टनर की भी फीलिंग्स मुझे दिखाई देती है कि स्ट्रांगली अटैच्ड है आपके साथ, आपके पास दिल में वो जगह है इस इस पर्सन के जो किसी और को नहीं दे सकते या फिर किसी और के बारे में नहीं सोच सकते। तो अभी आपको सोच समझकर कदम उठाना है या फिर पॉजिटिव एनर्जी में आपको आना है, पूजा पाठ आपको करना चाहिए। अगर फैमिली है third party, तो अभी पार्टनर वो फैमिली के सिचुएशन में से बाहर निकलते हुए मुझे नजर आते हैं। मतलब फैमिली को इम्पोर्टेंस देना है, दिया उन्होंने, हो सकता है चार महीने, पाँच महीने, छः महीने, एक साल फैमिली की बातों में आते गए, आपसे दूरियां क्रिएट करते रहे, लेकिन अभी उनको नहीं करना है वो। अभी अपने बारे में सोचेंगे। फैमिली को ऐसा नहीं कि फैमिली को डिसरिस्पेक्ट करेंगे, फैमिली की बात मानेंगे, लेकिन अपनी खुशी के बारे में भी सोचेंगे। ये बहुत अच्छी बात है कि हर किसी को अपनी खुशी के बारे में सोचना है। और क्या है ना, यूनिवर्स के ऊपर विश्वास रखना है, क्योंकि थोड़ी चीज़ें यूनिवर्स के टाइम में ही होती है। तो अगर आप सोचेंगे कि एक हफ्ते में ही होना चाहिए, दो हफ्ते में ही होना चाहिए, तो नहीं। अगर यूनिवर्स चाहेगा तो तीन घंटे में होगा, चार घंटे में भी होगा, उनके ऊपर है आपकी एनर्जी कैसे कनेक्ट करती है और आपका विश्वास कितना है।
क्योंकि इफ़ यू बिलीव, अगर आपने विश्वास रखा तो सब चीज़ें हो सकती हैं, पॉजिटिव चीज़ें या अच्छी चीज़ें, लेकिन विश्वास रखना ही होगा। तो आज की रीडिंग में इतना ही, कैंडल भी ख़त्म हो गया है। अगर ये रीडिंग, रीडिंग जो है आपके साथ रेजोनेट किया है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। मेरा दूसरा चैनल है 555 डिवाइन टैरोट, वहाँ पर भी आप, आप मुझे सब्सक्राइब कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पर भी आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। Thank you all of you, thank you angels, thank you universe.